नमस्कार मैं हूँ आपके साथ दिव्यान शर्मा आज भारत ही नहीं तीसरी दुनिया के कई देश सूखा और जल संकट की पीड़ा से तरस्त है आज इंसान मंगल ग्रह पर जल की खोज में लगा हुआ है लेकिन भारत समेथ कई विकास शील देशों के कई गाउं में पीने य लोगे शुद जल तक नहीं मिल पा रहा है हाला कि दुबारा सत्ता में आए मोधी सरकार ने भारी विरोध के बीच जल शक्ति बंत्राले भी बना दिया लेकिन क्या उससे जल संकट पर काबू पाए जा सकेगा सवाल बड़ा है पर हल्वी तलाशना जरूरी है इससे पहले एक छोटी सी जलक देखिए जल्दी ही जल जाओगे अगर न बची जलकी बूंदें कैसे प्यास पुझाओगे नाती पोते खड़े रहेंगे जल राशन की कतारों में पानी परसे बिचेंगी लाशें लाखों और हजारों में रिष्टे नाते पीछे होंगे जलकी होगी मारा मारी रुप्यों में भी जल न मिलेगा जलकी होगी पहरेदारी हनन करेंगे शक्ति शाली नदियों के अधिकारों का सारी जल पर कबजा होगा बाहु बली मक्कारों का जल है तो कल है जिहां बिना जल के जीवन की कलपना नहीं की रह सकती आज भी जब अंत्रिक्ष वैग्याने के दूसरे ग्रहों पर जीवन की तलाश करते हैं तो सबसे पहले वहाँ पर पानी होने की संभावना को जाजते हैं लेकिन अफसोस इस बात का है अपनी नादानी की वज़ेश से हम लोग अपने ही धर्ती के पानी को खत्म करते जा रहे हैं मैंने अपने खुश्क आँखों से लहु छलका दिया एक समुन्दर कह रहा था मुझको पानी चाहिए जी हाँ अगर हम आज भी नहीं समले तो हालात कुछ ऐसे ही हो जाएंगे अगर ये केवल आशंगाएं होती तो शायद कुछ तसल्ली मिल जाती लेकिन नितिया योग ने पानी को लेकर जो रिपोर्ट जारी की है वो किसी अनहोनी की और संकेत कर रहे हैं पानी को लेकर कि अगर हम पानी के उप्यों को संचय पानी और सिचाई पानी मतलब दोनों की तरफ ध्यान दे जैसे कि वेस्ट वाटर को रिट्रीट करके हम इरिगेशन के लिए इस्तमाल करें इसी चीज़ों पर पाती है कि इन सब चीज़ों से हमारी आर्थिक गती बढ़ सकती है और हम आगी जा सकते हैं तो इन चीज़ों पर जादा जोड़ प्या लिए हैं नितियायों की रिपोर्ट के मुताबिक 2020 तक 21 शहरों में पानी का भीशन संकट आने वाला है दिल्ली, बैंगलोरू, चिन्नई और हैदराबाद भी इन में शामिल है इन शहरों की 10 करोड की आबादी अगले साल से ही पानी के संकट की चपेट में आ जाएगी 2030 तक भारत की आबादी के 40 फीसदी हिस्से को पानी के भीशन संकट से 2-4 होना पड़ेगा भारत का 70 प्रतिशत पानी प्रदुशित हो चुका है प्रदुशित पानी के मामले में भारत 122 देशों में 120 वे नंबर पर है निती आयोग की रिपोर्ट के मताबिक 60 करोड भारतिये गंभीर जल संकट से गुजर रहे हैं यानि भारत की आधी आबादी पानी के गंभीर संकट से घिरी हुई है पानी पानी जो है जसलिछने बहुत ज़़रोरी है हमारे जितने भी लोग है वो ये जान ले कि पानी जो है रिंचिंग वाटर परτιक्वलर उसका कैसे इस्तिमाल किया चाए और कम तरीके से इस्तिमाल किया जाए हम आम तोर पे आप देखेंगे कि drinking water जो हमें public health engineering department सप्लाइ करता है उस पानी का इस्तिमाल हम गाड़ियों को दोने के लिए भी करते हैं हम अपने बाग बगीचे में भी उसका इस्तिमाल करते हैं यहां तक कि जब हम अपने toilets पे flush करते हैं वही drinking water को हम flush करते हैं तो हम कोशिश यह कर रहे हैं लोगों को समझाने की कि आपके पास alternatives हैं आप पानी को recycle कर सकते हैं और रिसाइकल पानी जो है उसका इस्तिमाल किया जा सकता है साफ पानी नहीं मिलने के कारण हर साल दो लाक भारतिये मर जाते हैं हर दिन परदुशित पानी के कारण भारत में 547 लोग मर जाते हैं क्या यह आकड़े काफी हैं पानी को लेकर कुछ करने के लिए या अभी हम और इंतिजार करेंगे कि हर दिन एक हजार लोग मरेंगे तब कुछ करेंगे 2030 का साल आते आते पानी का संकट और गहरा हो जाएगा भारत मौजूदा दौर में अपने इतिहास के सबसे गंभीर जल संकट का सामना कर रहा है निति आयोग के रिपोर्ट में कहा गया है कि 2030 तक देश में पानी की मांग उपलब्ध जल वितरण की दोगुनी हो जाएगी और देश की GDP में 6 परतिशत की कमी देखी जाएगी बिरो रिपोर्ट टीवी 24 जल संकट अब आशंकाउं से आगे बढ़कर हकीकत में तब्दील हो चुका है कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तकपानी के लिए हाहकार मचा हुआ है हालात ऐसे हो गए हैं कि इस जल संकट से अब देश की राजाने दिल्ली भी अचूती नहीं रही है देश भर में जल समस्या को लेकर धर्णा परदर्शन हो रहे हैं जन्यता इसके लिए सरकार को जिम्मेदा ठहरा रही है और सरकारी रिपोर्ट में इस जल संकट के लिए जन्यता को दोशी बताया जा रहा है लेकिन अब मामला एक दूसरे को दोशी ठहराने से आगे निकल चुका है अब सबाल जीवन और मरण का है मैं अवेर कर रहा है कि हम हर एक वाटर ड्रॉप की कितनी कितनी इंपोर्टेंस है ऐसे भी कितने जगाए जांपर पानी अभी तक नहीं उनको तरस्त है वो लोग पानी के लिए तो उस लहाज से यह हमें इंपोर्टेंस दे रहा है कि हम कितना वेस्ट करते हैं और कितना हमारे को देख रहा है मैनेजमेंट पानी की करनी है ताकि सबको इक्वली डिस्ट्रिब्यूट हो जाए पानी पिछले कुछ दिनों में चन्नई और कोयम बटूर से लेकर शिमला और जम्मु कस्मीर तक से पानी की किलत की खबरे आई हैं राजस्थान और दिन्ली से लेकर बिहार के कई इलागों के लोग जल संकट से जूस रहे हैं सिर्फ मैं लोगों को यह कहना चाहूँ है कि जब भी वो नल खुलते अपना टैप तो वो दो बातों पर गोर करना है एक यह कि यह पानी कहां से आ रहा है हम नल खुलते हैं तो हमें पानी मिल जाता है हम कभी गोर नहीं करते हैं कि किस ग्लेशर से आ रहा है नदी से आ रहा है कहां से आ रहा है और हमें तो टैप खुल के मिल जाता है शहर में क्या लोगों को पानी दस्तियाब है और ये कोई दूर दराज की राजस्थान के गाउं की बात नहीं है यहां अनंतनाग में अच्छा बल जिसको पानी का शहर कहा जाता है वहां ऐसे कुछ गाउं हैं, हैमलेट हैं यहां पानी को ट्रक के जरीए, टैंकर के जरीए पहुँचाया जाता है और हफते में दो दिन पहुँचाया जाता है पूरा बुंदेल खंड सुखे की मार जेल रहा है मध्यपरदेश में शिप्रा नदी को जिन्दा करने के लिए नर्मदा का सहारा लेना पड़ता है लोगों तक पानी पहुचाने के लिए अकेले मध्यपरदेश में ही 15 साल में 35,000 करोर रुपे खर्च कर दिये जाते हैं पहले गाओं और कस्बों में भी ऐसी ही तस्वीरें दिखती थी लेकिन अब लगभग सभी महानगरों में ऐसी ही तस्वीरें दिखने लगी हैं ये तस्वीरें उन सब भ्रांत लोगों को विजलित कर सकती है जिनके नलों में 24 घंटे बिना किसी रोक्टों के पानी आ रहा है लेकिन देश की आधी आबादी के लिए पानी की ऐसी किलत अब उनकी दिन्चरिया का हिस्सा बन गई है हमारी बाडी में 80 परसंट है हमारी जिंदगी पानी है जब पौदू में पानी नहीं होगा पौदे तो गज़ा प्रडूस नहीं कर सकती है इस बार मौनसुन के आने में थोड़ी तेर हुई है लेकिन जल्दी ही देश भर में मौनसुन की बारिश शुरू हो जाएगी कई इलागों में बार के कारण त्राहिमाब शुरू हो जाएगा उस वक्त ऐसा लगने लगेगा कि हमारे देश में पानी की तो कमी है ही नहीं लेकिन बारिश के कुछ दिनों के बाद ही हालाद फिर पदलने लगेंगे बारिश का पानी सीवर, नालों और नदियों से होता हुआ समुद्र में मिल जाएगा और कंक्रीट का जंगल बन चुके शहर की धर्दी 85 की प्यासी ही रह जाएगी कुछ महीनों के बाद फिर से पानी के लिए धर्ड़ना प्रदर्शन शुरू हो जाएगा देरो रिपोर्ट टीवी 24 और फिला लक्ता ब्रेक का ब्रेक के बाद खबरों का सलसला जाई रहेगा देश में पानी के लिए हाहा कार मचा हुआ है यह समस्या कितनी विक्राल हो चुकी है यह बताने की जरूरत भी नहीं लेकिन यह जानना भी बेहर दरूरी है कि आखिर समस्या की जड़ में क्या है आज भले ही हम लोग जल संकट को गम भीरता से ना ले रहे हों लेकिन आने वाले कुछ दिनों में ही यह समस्या और विक्राल रूप ले लेगी फिलहाल महिलाओं और बच्चों की ये लंबी कतारें उन जगहों पर लग रही है जहां से उन्हें पानी मिल्ले की आस रहती है लेकिन अगर हालात नहीं बदले तो ऐसी ही लंबी कतारें शमसान और कप्रिस्तान के आगे लगने लगेगी महानगरों की बात करें तो चिन्नई इसका जीता जागता उदारण है यहाँ पर पिछले तीन साल से सूखे जैसे हालात है समस्या इस कदर विक्राल रूप लेती जा रही है कि यहाँ का होटल वैवसाई पानी की किल्लद के कारण ठप होने की कगार पर पहुँच गया है पानी नहीं होने के कारण कई होटल पर तो मौनसुन आने तक ताला लगातिया गया है यहाँ पर अस्पताल तक में पानी नहीं है आईटी सेक्टर में भी कहा जा रहा है कि लोग घरों में रहकर काम करें दफ्तर ना आएं सकार ने पानी की सप्लाई में 40 पर्तिशत की कटोती कर दी है आईए अब जानते हैं कि चन्नई में आखिर ऐसे हालात बने ही क्यों पानी नहीं है तो यह बोली हमारा घर जमीन यह छोड़के हम कहां जाए या तो पहरा में सासन पानी की विवस्ता करके दे उन नहीं तो हमारी प्रापर्टी का मौप जद्यादे में किसी उहल गाओं को पलायन कर जाओंगा दरसल मत्रास रेसिडेंसी में कभी हजारू तालाब गुआ करते थे मगर उन्हें भरकर शहर के लिए प्लॉट काट दिया गया चन्नेल शहर की अडियार नदी के फ्लॉट पेसिन में एरपोर्ट बना दिया गया यहां की दलदली जमीन को भरकर मास रैपिट ट्रांजिट सिस्टम बना दिया गया हालात ऐसे बने कि दिसंबर 2015 में चन्नेल बाढ़ में टूप गया और सैकडो लोग मारे गये थे बारिश का पानी सोक सके इसके लिए प्रकरती ने जो जमीन दी थी वो कायब हो गई उसके बाद से ही यहां सूखा ही सूखा है चिन्ने को एक केस स्टडी के तौर पर देखा जा सकता है वहाँ पर जिस तरह की लापरवाही बढ़ती गई कमोबेस वैसे ही लापरवाही देश भर में विकास शील शहरों में बढ़ती जा रही है वहाँ भी तलाबों को भर कर घर बनाई जा रहे हैं सासन से कई बार अपने पंचाज से प्रस्ताव दिये हैं जिलासन लेकों सो राज सरकार दाग अपने जो पंचाज स्थर से कारवाही करते हैं तो पून कर चुके अभी हमने जो नर्मल नीर का कुगा खुदवाया है इसको 38 फुट गहरों करवा दिया सासन से इसमें 64,000 रोपय अभी तक मिली है इसमें लागत कम से कम 3,65,000 रोपय लगा चुका है दो हमेना सोयम करवा दिये 600 फुट गहरी परंतु जल स्थर 600 फुट की नीची है उसके उपर पानी नहीं फसा यहां तो कोई सुभीदा ही नहीं है बारिश के पानी के इस तमाल का कोई तरीका नहीं अपनाया जा रहा है पूरा शहर कंक्रीट जंगल में तबदील होता जा रहा है भू माफिया पहले सरकारी रिकॉर्ड रूम से तालावों का रिकॉर्ड गायब करवाते हैं फिर तालाव को भरने में लग जाते हैं इसकी एक बड़ी वजह बारिश में आई कमी भी है लेकिन उसके लिए भी हम ही जिम्मेदार है अगर बारिश के पानी को चेक डैम या तालावों के जड़िये रोक लिया जाए तो साल भर खेती के लिए और पीने की पानी की समस्या नहीं होगी दरसल हमने जलसन रक्षन के पारम परिक तौर तरीकों को धीरे धीरे बुला दिया है और कंक्रीट के जंगल खड़े करते गए हैं दूसरी और अंधाधुन तरीके से भूजल का दोहन करते जा रहे हैं बारिश के पानी का संग्रह नहीं करने और बारिश में कमी होने से जलस्तर नीचे जाने लगा है जब हैंड पंप नाकाम होने लगे तो लोग समर्सिबल पंप लगाने लगे जिससे भूजल का और तेजे से दोहन होने लगा लेकिन ऐसा कब तक चलेगा भूजल का स्तर लगतार नीचे जाएगा और फिर जलसंकट और गंपीर होगा कमोबेश यही स्थिती अन्य शहरों की भी है अगर हमने आज की गल्पियों से सबक नहीं लिया तो आने वाला कल हमें माफ नहीं करेगा हमें अपने साथ साथ अपनी अगली पीडियों की भी फिक्र करनी पड़ेगी हमें ये समझना होगा कि जल है तो कल है बिरो रिपोर्ट टीवी 24 पानी की किल्लत को जितनी गंभीरता से लेना चाहिए उतने कंभीर हम अब भी नहीं है शायद हाला की कंभीरता का एहसास हमें नहीं है भूजल विशेशग्यों का मानना है कि 2020 तक पीने के पानी की मांग और आपूर्ती में भारी अंतर हो जाएगा अगर देश की जल विवस्था पर ध्यान नहीं दिया गया तो जादातर बड़े शहरों में 2020 तक पर्याप्त पानी उपलब्द नहीं होगा हो जादर चुनाय में कोई बाधा कर जाते हैं पानी की किल्लत और तापमान बढ़ने का सीधा असर खेतिक किसानी पर पढ़ेगा और पैदावर कम हो जाएगी। किशिव शग्यों का कहना है कि देश का एक डिग्री तापमान बढ़ने से गेहूं, सोयापीन, सरसों, मुंफली और आलू की पैदावर में तीन से साथ प्रिसदी की कमी आजाएगी। ये जानना जरूरी है कि जल सनरक्षन सीधे तौर से खाद्य सुरक्षा से जुड़ा हुआ है। इसलिए इसकी अंतेखी की भारी कीमत चुकानी पढ़ सकती है। नितियायोग का कहना है कि देश में पानी की कमी नहीं है, बलकि पानी के नियोजन की कमी है। राज्यों के बीच जल विवाद सुलजाना, पानी की बचत करना और बहतर जल प्रवंधन कुछ ऐसे काम हैं जिनसे कृषी आमदनी बढ़ सकती है। और गाउं छोड़कर शहर आये लोग वापस गाउं की ओर लोट सकते हैं। एक आगडे के मुताबिक यति हम अपने देश के जमीनिक शेत्र फल में से केवल पांच परतिशत बारिश का पानी संग्रह कर लें, तो दस करोड लोगों को दस लीटर पानी परति व्यक्ति परति दिन मिल सकता है। हमारे गाउ की आबादी कुल 1600 है, 1600 परिवार, 1600 जो आबादी है, एक मातर कुवा ऐनी जो खड़ा है, इसमें से थोड़ा-थोड़ा पानी निकल कर हम लेकर जाती, गाउ में जो भी स्रोध है, गाउ में स्रीप खारा पानी काई है, पी नहीं सकते, और नहाने को भी चलता है मगर नहाते लोग, और जो बच्चे है, और स्कुल भी मिस हो जाती है, और हम लोग जो खेती का काम करते है, खेती को तो बहुत ही बिकत होती, हैंने खेती का काम करना क्या पानी बढ़ना होती बिकत है, हमारे सरकार से यह बिंती है, गाउ कर से गाउ कर के इसमें से, कि हमार यह दरन में से जो भी मिटा पानी है, वो मिटा पानी हमको जल्दी से देल्दी देना जाईए. और हमारे गव में यह गड़ा है, यह गड़ा में से पान भरते, यह गव में धरन है, इसका कुप आमको कुछ फाइदा नहीं. मौजूदा दौर में बारिश का 85% पानी बरसाती नदियों के रास्ते समुद्र में बह जाता है. इससे निचले इलाकों में बाढ़ा जाती है. यदि इस पानी को रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक में डाल दिया जाए, तो दो तरफा फाइदा होगा. एक तो बाढ़ का समाधान होगा, दूसरी तरफ भूजलस्तर बढ़ेगा. जलसंकट से बचने के लिए कुछ कदम उठाए जा सकते हैं. बच्चों को इसकूल में ही पानी के महतों के बारे में बताया जाए. पर्यावरण के सनरक्षन के उपाई किये जाने चाहिए. बारिश के बानी के संग्रह के तरीके अपनाए जाने चाहिए. जलसंरक्षन के पारंपरिक तरीकों को फिर से इस्तमाल में लाया जाना चाहिए. भूजल के अत्याधिक दोहन से परहेज करना चाहिए. तालाबों और अन्य जलसन साधनों पर समाज का सामूहिक अधिकार होना चाहिए नदियों और तालाबों को प्रदुशन मुक्त रखा जाए नदियों और नालों पर चेक डैम बनाए जाए इस तरह के उपाय काजू पर तो काफि समय से किये जा रहे हैं लेकिन जरूरत है इन उपायों को हकीकत की जमीन पर लाने की इन उपायों में सबसे एहम है पानी की बरबादी को रुकना और उसके परती लोगों को जागरुक बनाना जब तक आम जनता पानी के महत्तों को नहीं जानेगी और जब तक आम जनता पानी बचाने के लिए जागरुक नहीं होगी तब तक पानी की किल्लक को दूर करना मुश्किल है सब को ये समझना ही होगा कि जल है तो कल है और फिलाल हमारे इस खास पेश्कष में इतना ही आप देखते रहिए जागरे दूर्ण को ये समझना आप देखते रहिंगे तो कि जागरुक नहीं होगी